नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है एक नई सीरीज पर <clears throat> जिसमें नए हॉट टॉपिक जो हमारे मुद्दे हैं, जो हमारे समाज में जो मुद्दे चल रहे हैं, जिन्हें हॉट टॉपिक्स कहा जाता है, आज उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और जो उस चर्चा के बारे में हम आपको जीरो से हंड्रेड की इन्फॉर्मेशन दूंगा, जो चर्चाएं चल रही हैं, जिससे आपके अंदर अवेयरनेस आए, जिसके आपके अंदर जागरूकता बढ़े कि ये चीज़ क्या है। ठीक है साथियों, तो इसलिए आज हमारा पहला टॉपिक है समलैंगिकता क्या होता है, समलैंगिक विवाह तो ये क्या होता है, ठीक है, Supreme Court का क्या निर्णय आया, ये चर्चा में क्यों है, उसका सारा रीजन हम इसी वीडियो में करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या है। देखिए, समलैंगिक विवाह, इसके बारे में हम करेंगे। समलैंगिक का मतलब है जो जेंडर वाइज क्या होते हैं, सेम होते हैं। ठीक है, जिसमें जो ये कपल्स है, ये गर्ल्स है, ये भी गर्ल्स है, तो ये क्या है, सेम जेंडर है, इसलिए इन्हें कहा जाता है समलैंगिक विवाह। ये विवाह कर रहे हैं, देखिए ये क्या थी, फीमेल, ये भी फीमेल है, है ना, और ये क्या है, मेल, और ये भी मेल है, तो ये क्या है, समलैंगिक है। तो ये आपस, ये चल क्या रहा है, ये, ये जो हैं, जो कपल्स हैं, ये आपस में शादी करना चाहते हैं, इनके शादी में क्या रुकावट है, क्या अड़चन है, सुप्रीम Supreme Court से इन्होंने क्या कहा है कि हमें अथॉरिटी दीजिए, ठीक है, हमें मतलब मान्यता दीजिए, हमारे जो हम विवाह करते हैं उन्हें अधिकार को प्राप्त कीजिए, हम प्राप्त करना चाहिए हमें। ये इन्होंने क्या करी है, ये अपनी रिट्स डाली हैं, याचिकाएं डाली हैं, इनके बारे में इन्होंने चीज़ों को बताया है Supreme Court को। ठीक है, उसका क्या निर्णय आया है, देखिए ये चर्चा में क्यों है, ये सारी चीज़ पढ़ेंगे। खबर क्या है ये पढ़ेंगे। न्यायालय के समक्ष क्या विवाद है इसे भी हम देखेंगे। हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें देखते जाएंगे। ठीक है, उसके बाद क्या है, समलैंगिक विवाह में कानूनी अड़चन क्या है, जो विवाह है, जो समलैंगिक विवाह है उसमें अड़चन क्या आ रही है, वो सारी चीज़ें देखेंगे। समलैंगिक विवाह के पक्ष में क्या तर्क है, क्या डिसीजंस हैं, वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे इसके बारे में। Supreme Court ने क्या कहा है, क्या निर्णय दिया है, क्योंकि ये फाइनल हो चुका है, ठीक है, उसके बारे में देखेंगे हम। देखिए, हमारा जो पहला पॉइंट है, न्यायालय के समक्ष क्या विवाद है। देखिए, इसमें विवाद क्या है, जो विवाह कानून है, समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने संबंधी याचिकाएं, ये याचिका ये शुरू हुआ था नवतेज सिंह जौहर से, जो सात सितंबर 2018 को एक पिटीशन डाली गई थी। और ये कोई एक याचिका नहीं थी, ये 21 याचिकाएं थी जो डाली गई थी Supreme Court को। उन्होंने कहा था कि जो समलैंगिक विवाह है इन्हें मान्यता प्राप्त की जाए, इन्हें मान्यता दी जाए, ठीक है, क्योंकि उसका रीजन क्या है, समलैंगिक लोगों को गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार, ये क्या हो रहा था, उन्हें प्रभावित कर रहा था, ये समाज एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक कानून बनाना पड़ेगा। जो कानून कहाँ बनता है, संसद में बनता है। जब संसद में कानून पारित हो जाएगा तो इनका जीवन क्या होगा, गरिमापूर्ण जीवन हो जाएगा। तो जीवन जीने का अधिकार ये हमारे संविधान में भी कहा गया है, ठीक है, तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, अब विवाद क्या है, ये विवाद कब शुरू होता है? ये शुरू होता है सात सितंबर 2018 से। कब से शुरू होता है? सात सितंबर 2018 से। नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ। ये विवाद क्या था? इसमें क्या हुआ, जब ये इसका निर्णय आया तो इसमें धारा 377 को क्या कर दिया गया? इसमें समाप्त कर दिया गया। जो धारा 377 है तो इसमें क्या किया, इसमें समाप्त कर दिया। ये धारा 377 क्या थी? समलैंगिकता को अपराध के, जो अपराध का दायरा था ना, अपराध को दायरे से बाहर कर दिया गया 377 में। धारा जो आईपीसी की धारा 377 है, इसे समलैंगिकता को क्या कर दिया गया? अपराध के दायरे से इसे बाहर कर दिया गया। ठीक है, समाप्त हो गया ये। तो इसका प्रभाव क्या था कि ये तो चीज़ें समाप्त हो गई। इसके बाद क्या हुआ, जो समलैंगिक जोड़े हैं कानूनी तौर पर एक साथ रह सकते हैं। जब तक धारा 377 थी तब तक ये चीज़ें अलाउ नहीं थी, तो ये जो समलैंगिक जोड़े थे एक साथ नहीं रह सकते थे। लेकिन जब ये आया ना सात सितंबर 2018 को नव नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ आया, तो इसमें क्या कर दिया गया, धारा 377 को हटा दिया गया। तो जब ये चीज़ें हटा दी तो जो समलैंगिक जोड़े हैं उन्हें एक साथ रह सकते हैं, एक साथ क्या कर सकते हैं, रह सकते हैं। लेकिन जब ये रह तो सकते हैं, उनकी समस्याएं फिर भी कम नहीं हुई, उनकी समस्याएं क्या है, समाप्त नहीं हुई। उनके विवाह को अभी तक कानूनी मंजूरी नहीं दी गई। क्या है, उनके विवाह को कानूनी, जो कानूनी तौर पर मंजूरी मिलती है ना, जैसे क्या है, जैसे हमारे पास कानून में क्या कहा गया है, विशेष विवाह अधिनियम कहा गया है, हिंदू विवाह अधिनियम भी है हमारे पास, मुस्लिम विवाह अधिनियम भी है। तो ये विवाह होते हैं ना, तो उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे कि हमें कैसे पंजीकृत कराना होता है अपना विवाह को। तो उन अधिकारों का उपयोग नहीं जो कानूनी कानूनी जोड़े के पास मौजूद है, जो कानून की तरफ से जोड़े होते हैं, जैसा हिंदू विवाह अधिनियम हो गया, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन आया था, उसमें इंटरकास्ट की शादी होती थी, लेकिन उसमें क्या किया गया, उसमें पुरुष और महिला का जिक्र आया है। वो सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, देखिए स्टेप बाय स्टेप करते हैं। देखिए क्या है, इन्हें दिक्कत क्या आ रही है, इन्हें जो समलैंगिक जोड़े हैं उन्हें दिक्कत पहले ये थी, ये प्रॉब्लम थी कि एक तो अपराध के दायरे से बाहर हो गया तो इन्हें सुकून मिला। फिर दोबारा क्या हुआ, समलैंगिक जोड़े कानूनी तौर पर एक साथ नहीं रह सकते, ठीक है, ये कहा गया था इसमें। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, रह सकते हैं। जब धारा 377 हट गई तो रह सकते हैं। लेकिन अब जब रह सकते हैं तो शादी, अब शादी के लिए प्रावधान उठे कि हमें शादी भी करना है, फिर हमें बच्चे भी गोद लेने हैं, क्योंकि बच्चे तो नहीं हो पाएंगे तो बच्चे को गोद ले सकते हैं, सेरोगेसी करा सकते हैं। तो वो चीज़ें क्या हैं, सेरोगेसी क्या होती है, वो धीरे धीरे हम स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए उदाहरण क्या है, बच्चों को गोद नहीं ले सकते, जो समलैंगिक जोड़ा है वो क्या कर सकता है, वो क्या है कि वो गोद नहीं ले सकते थे पहले, ठीक है। निर्णय क्या आया वो सारी चीज़ें हम बाद में बताएंगे आपको। सेरोगेसी नहीं करवा सकते हैं। सेरोगेसी का मतलब है किसी का गर्भ धारण, मतलब होते हैं ना कि गर्भ धारण करवा लेते हैं as a rent, as a rent base पे गर्भ धारण करा सकते हैं, तो उनसे बच्चा हो जाता है, ठीक है। फिर विरासत का अधिकार नहीं है इनके पास, क्या है, विरासत का अधिकार नहीं है।
ये प्रॉब्लम थी, पेंशन का लाभ इन्हें नहीं मिल सकता, ठीक है। फिर यही वजह है कोर्ट के माध्यम से समलैंगिक विवाह को मंजूरी की मांग, तो यही है, यही मांग है कि हमें ये चीज़ें प्रोड हमें मिलनी चाहिए, यही हमारा अधिकार है, ठीक है, ये चीज़ें बताई गई हैं। आगे देखिए, समलैंगिक विवाह में कानूनी अड़चन क्या है वो देखिए, क्योंकि हमारे यहाँ जो विवाह होता है, जो आप पंजीकरण कराते हैं, वो क्या कराते हैं, दो तरीके से कराते हैं। पंजीकरण विवाह क्या कराते हैं, दो तरीके से, जैसे क्या पर्सनल लॉ के तहत कराते हैं, धार्मिक आधारित विवाह होते हैं, जैसे मैंने कहा कि हिंदू विवाह अधिनियम हो गया, फिर हमारे पास मुस्लिम विवाह अधिनियम होता है, तो उसके तहत कराते हैं विवाह, ठीक है। फिर दूसरा होता है विशेष विवाह अधिनियम। विशेष विवाह अधिनियम होता है जो इंटरकास्ट विवाह करते हैं। अंतरधार्मिक विवाह की अनुमति, ये भी विशेष किस्म आती है, विशेष विवाह अधिनियम के अंतर्गत आती है। उन्नीस सौ चौवन में इसमें क्या कहा गया है, अंतर विवाह अधिनियम की बात की गई है। विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच विवाह को मान्यता प्रदान की जाती है, और इसी विवाह में इसी की जो धारा है चार, चार का जो सब क्लॉज है वो है चार का सी, इसमें क्या कहा गया है कि पुरुष और महिला शब्द का क्या हुआ है, जिक्र हुआ है कि इंटरकास्ट विवाह आप कर सकते हैं। क्या होने चाहिए आप, पुरुष और महिला होने चाहिए। इन बातों का क्या हुआ है, जिक्र हुआ है इस धारा में, ठीक है। लिंग आधारित भाषा, केवल पुरुष और महिला वाले जोड़े को ही क्या मिलेगी, मान्यता प्रदान की जाएगी, ये इसमें कहा गया है। ये ऐसे ही क्या होता है, विवाह का पंजीकरण होता है, ठीक है। आप कराते भी होंगे अपनी सिटी में, जब तहसील में जाते हैं तो पंजीकरण कराते हैं ना, तो वही चीज़ है इसमें। आगे देखिए, अब समलैंगिक विवाह के पक्ष में क्या तर्क आए हमारे पास, क्या तर्क आए वो देखते हैं। कानून के तहत क्या होना चाहिए, समान संरक्षण होना चाहिए, क्योंकि भारत है, भारत में कानून सबके लिए समान है, किसी के ऐसे लेने की मेरे लिए कुछ और है और आपके लिए कुछ और है, कानून सभी के लिए इक्वल काम करता है, ठीक है। सभी नागरिकों को यौन अभिविन्यास के बिना विवाह करने का अधिकार है। समलैंगिक और अन्य बीच अंतर करना संविधान के खिलाफ है और भेदभाव का क्या एक रूप है, ये चीज़ इसमें बताई गई है, इसमें तर्क दिए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, समलैंगिकता के बारे में आपको पता भी होगा, ऐसे लोग जो अपने ही लिंग के लिंग के लोगों के प्रति क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे लेस्बियन होते हैं, लेस्बियन को क्या कहा जाता है, जैसे एलजीबीटी होता है तो लेस्बियन होते हैं, ठीक है, तो उन्हें क्या कहलाते हैं, समलैंगिक कहलाते हैं। ये चीज़ें आपको पता है, इन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज है, ठीक है। आगे देखते हैं, सामाजिक और कानून सुरक्षा हेतु आवश्यक क्या है, ठीक है। विवाह क्या है, एक सामाजिक संगठन है। विवाह आपको पता है एक सामाजिक संगठन है। जब दो मतलब जो दो परिवार जुड़ते हैं, जैसे लड़का लड़की शादी करते हैं तो उससे क्या होता है, दो परिवार जुड़ते हैं, फिर समाज भी जुड़ता है, ठीक है। नहीं तो विवाह एक क्या है, सामाजिक संगठन है।
फिर उसके बाद क्या, वैवाहिक जोड़ों और परिवारों का सामाजिक और कानूनी लाभ समलैंगिक जोड़ों को क्या है, नहीं दिया जा रहा है, तो उसके बारे में क्या कहा गया है Supreme Court ने, Supreme Court ने क्या निर्णय दिया है। अब आइए फाइनली ये क्या है, यही हमारे लिए क्या है मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ है कि Supreme Court का क्या निर्णय आया है। जो Supreme Court का निर्णय आया है वो तीन दो के तहत आया है। इसमें क्या कहा गया है कि समलैंगिक विवाह को मान्यता देने से इनकार करती है Supreme Court तीन दो से, ठीक है। विषय इन्होंने कहा है कि विशेष विवाह अधिनियम में बदलाव नहीं होगा। विशेष विवाह अधिनियम जो है तीन सौ चौवन में जो पारित हुआ था उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। यदि समलैंगिक विवाह पर कोई कानून बनाने की जिम्मेदारी है वो हमारी नहीं है, वो संसद की है, ठीक, किसकी है, न्यायिक विधान की है, वही क्या करेगी, इसमें कानून पारित करेगी, ठीक है। अब देखिए तीन दोष आया, इसका मतलब मेजोरिटी में क्या कहा गया है, फिर जो दोष आया है तो उसमें माइनॉरिटी में क्या कहा गया है, देखते हैं इनके निर्णय की बात, देखते हैं क्या है। देखिए जो निर्णय बहुमत में आया, मेजोरिटी में आया है, तो उसमें कौन कौन से थे जस्टिस, जस्टिस भट्ट थे, कोहली थे और नरसिम्हा जस्टिस थे। ये तीन लोगों की कमेटी थी जिसमें इन्होंने निर्णय दिया मेजोरिटी में। इन्होंने क्या कहा है कि जो विवाह का अधिकार है वो मौलिक अधिकार नहीं है। इन्होंने क्या कहा है कि जो विवाह का अधिकार है वो मौलिक अधिकार नहीं है, समलैंगिक जोड़ों का एक साथ रहने की अनुमति है, ठीक है, संबंध मान्यता को देने का अधिकार नहीं है। ये तो धारा तीन सौ सतहत्तर में जो हटाया था तब भी यही था कि समलैंगिक जोड़ों को एक साथ रहने की क्या है, अनुमति देता है, लेकिन संबंध को मान्यता देने का अधिकार नहीं है, ये कहा गया है। मौजूदा कानूनों के तहत गोद लेने का अधिकार नहीं है, केंद्र द्वारा एक समिति का गठन हो, जो अधिकार नहीं है ना, इसमें कहा कि मौजूदा कानूनों के तहत गोद लेने का अधिकार नहीं है, तो यदि आपको ये अधिकार लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो केंद्र सरकार है उसमें एक समिति का गठन हो। इन्होंने कहा है कि यदि केंद्र में एक समिति का गठन होगा तो ये क्या कर सकते हैं, गोद ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ये बच्चे को गोद ले सकते हैं, ये कहा गया है। ये तो मेजोरिटी में था। अब जो निर्णय पारित हुआ है माइनॉरिटी में, तो उसमें कौन कौन थे, उसमें chief justice of India D Y Chandrachud थे, ठीक है, और जस्टिस कौल थे। ये दो था जिन्होंने ये दो थे जिन्होंने माइनॉरिटी में अपना निर्णय दिया है। क्या दिया है, समलैंगिकता कोई शहरी या संभ्रांत अवधारणा नहीं है। शहरी का मतलब ये है कि ये ऐसा नहीं कि शहर में ही होता है, और ऐसा भी नहीं है कि गांव में होता है, ये कहीं भी हो सकती हैं चीज़ें, गली गली में हो सकती हैं, शहर में हो सकती हैं, किसी टाउन एरिया में हो सकती हैं, किसी ग्राम में हो सकती है, ठीक है ना, किसी प्रांत में हो सकती है। जैसे पहले प्रांत जुड़ते थे, ठीक है नहीं, अब क्या है, अब टाउन एरियाज हो गए, फिर गांव हो गई, फिर मोहल्ले हो गए, फिर छोटी छोटी कॉलोनियाँ हो गई, तो ये चीज़ें वहाँ भी हो सकती हैं, ठीक है। ये इन्होंने कहा है। विवाह का अधिकार कोई मौलिक अधिकार नहीं है, ये इन्होंने मान लिया है, ये ये और ये सेम इन्होंने कहा है, ठीक है। इन्होंने कहा है कि समलैंगिकता जोड़ों को संयुक्त रूप से बच्चा गोद लेने का अधिकार है।
ठीक है, ये क्या कर सकते हैं, बच्चे को गोद ले सकते हैं, ये इन्होंने कहा है। ठीक है, फिर देखिए अब बच्चा जो गोद लिया जाता है उस वो कौन सी मतलब कौन सा अथॉरिटी है जिसके लिए बच्चा गोद लिया जाता है, वो है कारा। कारा एक हमारे पास क्या एक अथॉरिटी है जिसके तहत हम क्या कर सकते हैं, बच्चे को ले सकते हैं। ठीक है, केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण जिसे बोलते हैं। तो इसके तहत क्या है, इसके जो नियम है उसमें अनुच्छेद पंद्रह में जो कहा गया है तो उसका क्या होता है, अनु उल्लंघन करता है। अब अनुच्छेद पंद्रह में क्या है, अनुच्छेद पंद्रह में ये कहा गया है कि जो धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध है, मतलब आप भेदभाव नहीं कर सकते। तो इसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, संसद को एक कानून बनाना पड़ेगा, उसमें सुधार करना पड़ेगा, उसमें उसके बारे में उसे बताना पड़ेगा। ठीक है, तो ये सुप्रीम कोर्ट के निर्णय थे। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि कानून बनाने का अधिकार संसद को है, या आपको भी पता है संविधान में हम पढ़ते भी हैं। ठीक है, फिर यदि आपको बच्चा गोद लेना है तो कारा के तहत लेना पड़ेगा आपको। कारा क्या है, एक प्राधिकरण है, एक अथॉरिटी है जो ये बच्चे को प्रोवाइड कराती है। बच्चे को मतलब जैसे आप गोद लेते हैं तो सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करती है। तो ये किसमें कहा गया है, कारा के अंतर्गत है। कारा के अंतर्गत ही आप बच्चे को गोद ले सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं हमारे हमारे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, सारे निर्णय बता दिए। ये चर्चा में क्यों है, आप पढ़ भी रहे होंगे चर्चा में क्यों है, मैंने सारी चीज़ बताई। और आपको कमेंट में बताना है कि हमारी जो ये टेन मिनट सोर्स है ये कैसी लगी है। ठीक है, जो hottopic है हमारे चलते आ रहे हैं, ऐसे ही टॉपिक हम अगली क्लास में करेंगे। ठीक है, thank you, नमस्कार।